फ्रेंड्स, मैं हूं Subhash, N L P trainer and life coach. Next video में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हर आदमी जीवन में सफल होना चाहता है, बड़ा बनना चाहता है, लेकिन ऐसे क्या कारण है कि हर आदमी सफल नहीं हो पाता? हर इंसान इस दुनिया में खूब सपने देखता है, बहुत बड़े बड़े सपने देखता है, लेकिन कुछ चंद लोग ही हैं जो अपने सपनों को पूरा कर पाते हैं। इसकी क्या वजह है? क्या कभी आपने सोचा है कि ऐसी क्या कारण है कि हम जीवन में इतने सफल नहीं हो पाते जितनी हम चाहत करते हैं? दोस्तों, हमारी बहुत सी आदतों ने हमें जकड़ा हुआ है जो हमें बड़ा बनने से रोक रही है। जब तक हम इन आदतों को बदलेंगे नहीं, छोड़ेंगे नहीं, तब तक हम जीवन में सफल नहीं हो पाएंगे। तो दोस्तों, चलिए एक ऐसी आदत के बारे में समझें जिसको छोड़े बगैर हम सफल नहीं हो पाएंगे। एक कहानी के माध्यम से हम इसको समझते हैं। एक बार एक महात्मा अपने शिष्य के साथ एक गांव के पास से गुजर रहे थे। उन्हें भूख लग रही थी, तभी उन्होंने एक घर देखा। वो घर के सामने पहुंच गए, घर का दरवाजा खटखटाया, दरवाजा खुला और एक आदमी बाहर आया जो कि काफी गरीब दिख रहा था। महात्मा ने कहा कि हमें बहुत भूख लगी है, क्या हमें खाना मिल सकता है? उस आदमी ने उन दोनों को खाना खिलाया। खाना खाने के बाद उस संत ने पूछा, उस महात्मा ने पूछा उस आदमी से कि तुम्हारे खेत बहुत अच्छे दिख रहे हैं, जमीन उपजाऊ दिख रही है, लेकिन लगता है कि तुम खेतों पे काम नहीं करते, लगता है और तुमने ज्यादा फसल भी नहीं बोई है, तुम्हारा गुजारा कैसे होता है? उस आदमी ने कहा कि मेरे पास एक गाय है, वो उस गाय का दूध इतना हो जाता है कि हमारा गुजारा हो जाता है। रात हो रही थी, इसलिए दोनों ही वहां पर रुक गए। आधी रात के बाद संत ने अपने चेले को उठाया और कहा कि चलो अभी हमें चलना है इसी समय, और हम यहाँ से जाने से पहले उस आदमी की गाय को चट्टान पे से गिरा के मार देंगे। चेले को अपने गुरु की बात पर भरोसा नहीं हुआ, लेकिन वो अपने गुरु को मना नहीं कर सकता था, इसलिए उन्होंने गाय को चट्टान से गिरा दिया और वहां से रात को ही चले गए। यह बात उस शिष्य के मन में खटकती रही। कुछ साल के बाद जब वो शिष्य एक बड़ा आदमी बन गया, तब उसे याद आया कि उस आदमी को क्यों न वापस से देखा जाए और हमने जो गलती की थी उस गलती को ठीक किया जाए, उस आदमी की कुछ मदद कर दी जाए। तो वो वापस से उस गांव पहुंचा, उस घर के सामने पहुंचा। जब वो वहां पहुंचा तो उसने देखा कि खाली जो पड़े खेत थे वो अब बगीचों में बदल चुके थे, फलों का बगीचा लगाया जा चुका था वहां। तो उसने सोचा कि जब हमने उस आदमी की गाय मार दी थी तो वो सारी जमीन बेचकर यहाँ से कहीं चला गया होगा, तो वापस लौटने लगा। लेकिन उसने सामने आता हुआ देखा उसी आदमी को। जब उससे मिला तो उससे बात की। उसने उससे पूछा कि शायद आपने मुझे पहचाना नहीं, मैं अपने गुरु के साथ एक बार आपके पास रुका था। उस आदमी ने कहा कि हाँ मुझे याद है, आप लोग मेरे यहाँ ठहरे थे, लेकिन उस रात ऐसी अनहोनी हुई कि आप लोग तो चले गए, लेकिन मेरी गाय चट्टान से पता नहीं कैसे गिरकर मर गई। फिर शिष्य ने पूछा कि उसके बाद क्या हुआ? तो उस आदमी ने बताया कि पहले तो मुझे समझ में नहीं आया कि मैं क्या करूं, लेकिन जीने के लिए कुछ तो करना ही था। तो फिर मैं जंगल जाने लगा, वहां से लकड़ियां काटकर मैं बाजार में बेचने लगा। जब लकड़ियां काटकर बाजार में बेची तो कुछ पैसे आए, उन पैसों से मैंने कुछ बीज खरीदे और अपनी जमीन में बो दिए। उस साल फसल भी अच्छी हो गई और फसल बेचने से थोड़े ज्यादा पैसे आ गए। तब मैंने बगीचा लगाना शुरू कर दिया। अब इस समय मैं फलों का सबसे बड़ा व्यापारी हूँ। फिर उस आदमी ने कहा कि कभी कभी मैं सोचता हूं कि क्या हुआ होता यदि वो गाय ना मरती, तो मैं उसी तरह की जिंदगी जी रहा होता। शिष्य ने उस आदमी से पूछा कि ये सब काम आप पहले भी तो कर सकते थे। तब उस आदमी ने जवाब दिया कि पहले उस गाय से मेरा गुजारा हो जाता था, मुझे कभी एहसास ही नहीं हुआ कि मुझे काम करना चाहिए और काम करके आगे बढ़ना चाहिए। जब मेरी जिंदगी बगैर मेहनत के चल रही है तो मैं काम क्यों करूं। तो दोस्तों, इसी तरह की जिंदगी यदि आपकी भी चल रही है तो फिर बड़े बनने का सपना मत देखिए। भी जीवन में ऐसी कोई आदत है जो आपको बड़ा बनने से रोक रही है, जो आपको सफल होने से रोक रही है, तो उस गाय को आज ही चट्टान से गिरा दीजिए, आज ही उस आदत को छोड़ दीजिए। अभी कलम उठाइए, अभी कागज उठाइए, अभी लिखिए कि आपकी वो कौन सी आदत है जिसे छोड़ते से ही आपको सफलता आने शुरू हो जाएगी। अब आप कहोगे कि सर कहना बहुत आसान है, करना मुश्किल है। हाँ मेरे दोस्त, ये थोड़ा मुश्किल तो है, क्योंकि यदि नब्बे परसेंट लोग असफल हैं वो इसीलिए है कि वो आसान काम कर रहे हैं। और यदि मैं आपसे कह रहा हूं कि इस आदत को छोड़ दीजिए तो ये उन दस परसेंट लोगों में आते हैं जो सफल होना चाहते हैं। आप भी आदत छोड़िए, अभी मुझसे संपर्क करें, अभी कागज पेन पर लिखें कि कौन सी वो आदतें हैं जिनको छोड़कर आप जीवन में सफल हो सकते हैं। और कोई भी परेशानी आए मुझे फोन लगाएं तुरंत। परेशानी का सामना बिल्कुल ना करें, फोन उठाएं, नंबर घुमाएं, बात करें। तो thank you दोस्तों, बाय बाय। मैं Subhash Joshi, N L P trainer and life coach, आपके सपनों को सपोर्ट करता हूं, प्रयास करता हूं कि आप जीवन में ज्यादा से ज्यादा सफल हों।